नमस्कार, Bihar Pe Charcha Abhishek Tiwary जी के साथ। Abhishek Tiwary जी के साथ हम कल रात इनके चैनल पर LIVE थे, तो उसी समय ये तय हो गया था कि आज चर्चा करेंगे बिहार पर। और चूंकि बिहार में कुछ ऐसी गतिविधियां अभी हुई भी हैं, खासतौर से राजनीतिक हलकों की अगर मैं बात करूं तो प्रधानमंत्री narendra modi ने कल जो NDA के विध-, अ, सांसद हैं वहां के, बिहार के, उन सब से बातचीत की। अब ये मुझे पता नहीं कि उसमें चिराग पासवान थे नहीं, होंगे जरूर, ये मुझे इसके बारे में डिटेल्स नहीं मिली है। अभिषेक जी से इस बारे में बातचीत करेंगे। तो अभिषेक जी बताइए कि कहाँ क्या Modi जी ने क्या संदेश दिया और क्या शुरू, क्या बातचीत रही, कौन-कौन लोग मौजूद रहे, कुछ इस बारे में प्रकाश डालिए।
harsh ki baat के LIVE के सभी दर्शकों को प्रणाम, जय श्री राम, नमस्कार। अ, देखिए, इस मीटिंग का मुख्य ध्येय ये था कि अभी तो फीडबैक आपको मैंने प-, पहले ही बताया था एक शो में कि, अ, कई संसदों के सांसदों के टिकट काटने की बात चल रही है, तो फीडबैक के लिए था। और अभी 2024 की लड़ाई बिहार में सबसे ज्यादा टफ मानी जा रही है अगर लोकसभा के संदर्भ में हम बात करें, क्योंकि वहां एक है जहां पे अपोजिशन के पास सही में वोट बैंक है, जो इस बात पे निर्भर करता है कि सामने वाला कितना, अ, क्लेवर ढंग से चुनाव लड़ पाता है।
हम्म।
तो उतनी ही आपको जो है एग्रेसिव, अ, राजनीतिक विचारधारा के साथ कूदना होगा, अटैक करना होगा। उसके दो कारण है सर। इधर बिहार पुलिस ने जो है एक अजब सा शिफ्ट लिया है, एक स्टैंड सा है कि जो भी प्रोटेस्ट में करता है, चाहे वो आम शांति से बैठा हुआ हो अपने स्थल पे, उसको भी पीट दिया जाता है। मैं आपके दर्शकों को बताऊं कि बिहार में, भागलपुर में कल एक BJP के नेता को इसी प्रकार से बिहार पुलिस उठा के लेके गई, वो शांतिपूर्वक जो है बैठे हुए थे। इसके पहले आपको पता ही है गोलीकांड भी पिछली बार चल गया था। तो इस प्रकार
नहीं तो क्या वो धरना, धरना वरना दे रहे थे वो जो शिक्षक जिनको उठा के ले गए, वो BJP नेता, वो क्या, क्या मामला था?
BJP के नेता भागलपुर में धरना दे रहे थे वहां के लोकल इश्यूज को लेकर के।
अच्छा अच्छा
जी, और सर ये संवैधानिक अधिकार है सर, धरना स्थल पे, अच्छा कहीं ऐसा नहीं कि सड़क पे कहीं भी, ये एक संवैधानिक अधिकार है और इस प्रकार से चीजें अगर राजनीति में होने लगी हैं तो आपको उठाना होगा। NDA के सभी सांसद मौजूद थे, पशुपति पारस भी थे, चिराग पासवान भी थे। पहले तो narendra modi जी की पूरी टीम को बिहार में जो अलायंस है, उस करंट अलायंस के अंदर जो महत्वाकांक्षा है उसको पहले काउंटर करना होगा कि आप लोग अपनी महत्वाकांक्षा को भूल करके नीतीश कुमार पे अटैक करें।
हम्म।
आ, सभी थे आ, और उनसे यही कहा गया है बिहार को लेकर के कि आप अपने क्षेत्र में अब जाइए, अब काम करने का समय है, टिकट किसको मिलेगा, कब मिलेगा, कैसे मिलेगा, ये आप लोग का परफॉर्मेंस बताएगा और अपने क्षेत्रों में। तो ये मानसून सेशन समाप्त होते ही बिहार भेजने की तैयारी है सांसदों को और जम करके फिर राजनीति जो है अगले एक साल इनको करने का बोला गया है।
Modi जी इसका लाभ भी उठा रहे हैं कि पार्लियामेंट सेशन चल रहा है, सभी सांसद दिल्ली में हैं, तो मीटिंग कर लेना आसान भी है। देखिए तैयारी की बात होती है, अपना अपना एक परसेप्शन है, बाकी और भी पार्टियां हैं लेकिन कोई नहीं कर पा रहा है इस तरीके से कि उनकी उनकी एक प्लानिंग है कि वो सभी क्षेत्रों के मिल रहे हैं। अभी वो वेस्ट यूपी वालों से भी मिले थे दो चार दिन पहले ही, तो साउथ वालों से कल आ, मिल, कल तो बाकायदा उन्होंने एक तस्वीर शेयर की जिसमें साउथ के जो सांसद थे उनके साथ वो खाना खा रहे थे, वो पत्तल वत्तल में बैठ के खाना खा रहे थे, उस तरह की तस्वीरें शेयर की।
जी जी।
और एक संदेश वो खास तौर से दे रहे हैं Modi जी, वो कह रहे हैं कि भाई केवल मेरे नाम पे आप लोग आश्रित मत रहें, जो आप लोगों ने अपने क्षेत्र में काम कराया है या हमारी सरकार जो लाभार्थी स्कीम चला रही है, इतने लोगों को हम नाश्ता खाना दे रहे हैं इतने समय से, इन चीजों को भी हाईलाइट करना बहुत जरूरी है अगर काउंटर करना है।
जी।
वो मुझे लग रहा है कि एक थोड़ा सा इस तरह का नैरेटिव भी बनाने की कोशिश Modi जी इसके माध्यम से कर रहे हैं कि केवल वो हर बार बात हो जाती है ना कि हर जगह हर राज्य में के साथ Modi जी के चेहरे पे ही चुनाव लड़ा जाएगा, तो वो शायद Modi जी उससे भी बचना चाहते हैं।
हम्म।
ये मैंने कुछ खबरें पढ़ी, बिहार के सांसदों से भी ये बात कही गई है कि आप अपनी जो स्कीम है हमने जो सरकार ने चलाई है उनका भी प्रचार करें। कुछ वहां पर ग्राउंड पर नजर आती है क्या NDA की स्कीम बिहार में?
हाँ मतलब नहीं सर, बिहार में NDA की सभी स्कीम बहुत अच्छे से इंप्लीमेंट की गई है, पर प्रॉब्लम ये है कि बिहार के सांसदों ने इसका प्रचार ये कभी नहीं किया कि सेंटर, देखिए ये चुनाव तो लोकसभा का है और लोकसभा तो narendra modi के नाम पे लड़ा जाएगा, उनकी जो स्कीम है उसके नाम पे लड़ा जाएगा कि चलो सेंटर से ऐसे। अभी सत्रहवीं किस्त भी जो किसान सम्मान निधि की निकली है बिहार के सभी लोगों को पहुंच गई।
हम्म।
मैंने फैक्ट चेक किया है इस संबंध में, चाहे जहानाबाद के किसान हो, गया के किसान हो, उन लोगों से हमारी रेगुलर जो है टीम जब जाती है बात होती है, तो उन्होंने कहा सर ये सरकार पहली बार है जो अकाउंट में डायरेक्ट किसानों को पैसा दे रही थी। आज तक तो डीजल अनुदान के नाम पे हमको इतना दौड़ना पड़ता था, अब तो कुछ करना ही नहीं है, डीजल अनुदान का फॉर्म भरिए और एकदम बैंक में पैसा आ जाता है। ये सरकार तो अच्छी है। तो लोकसभा, इसीलिए मैंने कहा कि लोकसभा के संदर्भ में वही गठबंधन और ये तमाम चीजों के बावजूद एक Modi फैक्टर आ जाता है और जिस वजह से वो वोट शिफ्ट हो जाता है कि ये दे रहा है, सामने वाला वादा करेगा, देगा या नहीं देगा पता नहीं, क्योंकि उसकी देने की क्रेडिबिलिटी जो है अभी तक जो है संदेहास्पद है, वो दिया नहीं है।
हम्म हम्म
तो ये एक फैक्टर जो है वो बहुत बड़ा फैक्टर है सर।
हम्म।
जी
अच्छा, चिराग पासवान और इनके चाचा जी का पैचअप अभी हो गया या नहीं?
देखिए, दो अच्छी तस्वीरें आई थी, लेकिन उसी दिन उसके बाद अगले दिन भी कहा कि ये तो आ,
पैर वैर छू रहे थे काफी चिराग उनके।
जी जी, चिराग के पैर छूते हुए।
हम्म।
अच्छा, चिराग ने दो डाले थे कि एक पांव छूते हुए और दूसरा जो है Amit Shah जी वाला और तीसरा जेपी नड्डा वाला, ये तीन फोटो डाले थे।
हम्म। हाँ। हम्म।
लेकिन पशुपति पारस जी की टीम की तरफ से जब ये बयान आया कि ये तो एक औपचारिक मुलाकात थी, गठबंधन में हम लोग साथ में, तो ये वाला तो ये नहीं आना चाहिए था पशुपति पति पारस जी की टीम के।
पशु पशुपति पारस बार बार एक चीज और भी कहते हैं, मैंने उनके कई बार बयान जड़ा, वो रिपीटेटिव एक बात कह रहे हैं कि हाजीपुर में उनका क्या है, मतलब चिराग का हाजीपुर में क्या है। इसका जवाब मैं चाहता हूं, क्या है चिराग का क्या है और ये क्या नहीं है, आप क्या मानते हैं इसमें?
देखिए, मेरे मानने से नहीं होता, पर वास्तविकता ये है कि वहां पे पासवान है और बिहार का पूरा पासवान वोटर इस वक्त अपना नेता मान चुका है चिराग पासवान को, और पशुपति पारसनाथ जी को वो अपना नेता नहीं मानता है। रामविलास पासवान जी का रिकॉर्ड है, विनिंग मार्जिन जो है, अब तो खैर टूट गया, अब तो खैर अब तो मार्जिन टूट गया, लेकिन ये भी अपने आप में एक है कि चलो उनका बेटा है, तो वो अब चाहते हैं कि अपने पिताजी की सीट पे, जब तक थे पिताजी चलो चाचा को दे दिया कोई बात नहीं, लेकिन अब वो चाहते हैं कि उस पर क्लेम किया जाए।
हाँ, वो गिनीज बुक में रिकॉर्ड है कभी, है ना। हम्म। हम्म।
और पशुपति पारस नाथ के साथ समस्या ये है कि हाजीपुर अगर उनको नहीं मिला तो बिहार में दूसरा कोई सीट वो जीत पाएंगे, उसमें थोड़ा सा संशय है मुझे।
जमुई वमुई में अगर अपनी जगह दे दे चाचा जी को तो भी नहीं। अच्छा।
देखिए, मोदी फैक्टर की बात अलग हो जाए, मोदी फैक्टर के नाम पे बात अलग है, वो BJP और NDA के वोट से जीत जाए, लेकिन अपना जो करिश्मा है, क्योंकि मंत्री भी रहे और सांसद भी रहे, उसके बावजूद बिहार में इनके पार्टी का विस्तार और इन्होंने अपने इमेज को बिल्ड करने के लिए कुछ नहीं किया है पिछले दो तीन सालों में।
हम्म।
जबकि चिराग पासवान की मेहनत नजर आती है, चाहे वो सोशल मीडिया हो या धरातल हो।
वो वो बिना मंत्री, वो बिना मंत्री बने ही, बिना मंत्री बने ही मंत्री वाला रुतबा रखते हैं चिराग पासवान।
मैं पक्ष नहीं ले रहा हूं, मैं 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 वही कह रहा हूं, मैं पक्ष नहीं ले रहा हूं, मगर ये सत्य है कि पशुपति वो नहीं होता।
हाँ सर, सही बात। मैं तो बयान देख रहा था उनके जो, उनके जो ये क्या है पार्टी जो LJP रामविलास है, उसके कुछ लोगों के बयान देख रहा था कि हम तो चीफ मिनिस्टर बनवाएंगे यहाँ चिराग पासवान को।
भाई, इस बयान में कोई गलती नहीं है, क्योंकि पार्टी में जिस प्रकार से वो अपने आप को ऊपर उठा रहे हैं और लोग जुड़ रहे हैं, तो ये होगा ही।
आज नहीं तो कल वो अपनी इस महत्वाकांक्षा को रखते होंगे चिराग पासवान, और इसमें कोई गलती नहीं है।
हम्म।
अगर वो बिहार के आ, सभी वोटर्स के मन में अपने प्रति सम्मान पैदा कर पाएंगे और अपना वोट शेयर जंप करा पाएंगे और ज्यादा, तो संभव है ना, क्यों नहीं संभव है?
हम्म। अच्छा, ये चिराग पासवान तो जमुई से जाना चाहते हैं हाजीपुर, ये नीतीश कुमार जो है वहां phulpur जाना चाहते हैं यूपी में।
हाँ,
<laughs> ये क्या चक्कर है?
अब अब देखिए, अब अब ये भी ये भी जातीय गणित ही है।
<laughs>
बिहार में तो जातीय जनगणना इसी नाम पे अभी
नहीं, ऐसा क्या जातीय गणित है कि मतलब नीतीश कुमार जी के लिए पूरे बिहार में कहीं सेट नहीं बैठ रहा, यूपी में सेट बैठ रहा है।
देखिए, जैसे इनको लग रहा है कि हम मोदी जी से कम तो है नहीं, वो गुजरात से आकर के बनारस में चुनाव लड़े और पीएम बन गए, तो लेकिन अब बना
हाँ, देशव्यापी। हम्म।
जी, तो अब बनारस में चुनाव लड़ने की तो हिम्मत है नहीं, तो चलो phulpur लड़ लेते हैं, इसी बहाने थोड़ा सा प्रयागराज वाला भी फ्लेवर वाला कुछ डाल देंगे कि हम भी कम नहीं हैं।
हम्म। phulpur से, phulpur से अतीक अहमद कभी सांसद रहे हैं।
लेकिन हाँ, मैं इसीलिए मैंने कहा प्रयागराज वाला फ्लेवर डाल देंगे, लेकिन उससे बात नहीं बनेगी।
हाँ
अच्छा, उस पे गणित ये है सर कि आठ बार वहां पे कुर्मी सांसद तो हो चुके हैं अब तक,
हाँ हाँ, ये तो प्रसाद मौर्य वहीं से सांसद थे जब वो डिप्टी सीएम बने थे। हम्म।
तो आठ बार कुर्मी सांसद हो चुके हैं, तो उनको लग रहा है कि हम भी तो बिहार के कुर्मी हैं। लेकिन बिहार के कुर्मी uttar pradesh की अनुप्रिया पटेल वाले अलायंस पार्टी को और BJP को छोड़ के नीतीश के पास जाएंगे तो क्यों जाएंगे? और सम्राट चौधरी ने बड़ा अच्छा काउंटर किया है कि आप phulpur में जाकर के बिहार का कौन सा मॉडल देंगे, तो ये प्रश्न उठेंगे। और इन सबसे इतर जदयू वालों ने लफाजी शुरू की है, बातें शुरू की है कि phulpur से लड़ेंगे, phulpur से लड़ेंगे, लेकिन अखिलेश यादव को पता है कि phulpur उन सीट्स में से जहां पे अगर वो मेहनत से लड़ा तो शायद उलटफेर हो कर भी सकता है, हरा भी सकता है।
हाँ हाँ बिल्कुल।
अति अतीक अहमद रहे भी हैं वहां से सांसद
नहीं, समाजवादी पार्टी, समाजवादी पार्टी के प्रभाव वाली सीट है वो पहले से ही, और ऐसी बात नहीं है, वहां पे वो अच्छी फाइट में रहे हैं, नंबर वन नंबर टू की पोजीशन पे हमेशा समाजवादी पार्टी रही है।
जी। तो अगर नंबर टू पे समाजवादी रही
वैसे मुझे ये जो मैं आपको टोक रहा हूँ, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि इसने ये तेजस्वी यादव ने <laughs> शुरू कराई है कहानी कि चाचा को जो है यहाँ से भगाओ, ये तो ऐसे तो जाएंगे नहीं, ये कुर्सी छोड़ेंगे नहीं, तो इन्हें जो है यहाँ से बिहार से भगा ही दो।
जी,
मुझे तो लगता है कि ये चाल है कुछ इसके पीछे। हो सकता है दो जगह से लड़ लें, दो जगह से भी लड़ लें, नालंदा से भी लड़ लें या वहां से भी लड़ लें, या नहीं।
इस प्रयास पे नहीं सर, उनको अगर लड़ना है लोकसभा तो नालंदा के अलावा कोई उपाय नहीं है। मैं मानने को तैयार नहीं हूं कि अखिलेश यादव phulpur वाली सीट दे देगा।
अगर आपको इतने इतनी
अरे नीतीश जी अगर नीतीश जी कहेंगे तो नीतीश जी के लिए छोड़ी जा सकती है। अखिलेश यादव क्या है कि एक अखिलेश यादव किसी भी तरीके से जो मोदी विरोधी कैंप है वो कोई हो, चाहे ममता बना ले चाहे केसीआर बना ले, वो उसमें घुसने के लिए बेचैन है, क्योंकि उन्हें ये समझ में नहीं आ रहा है कि वो इस बार क्या करें।
नहीं,
वो सारे प्रयोग कर चुके, वो कांग्रेस के साथ जाके देख चुके, मायावती के साथ जाके देख चुके, उन्हें समझ में ही नहीं आ रहा कि अब की बार ये चार पांच सांसद बचे हुए हैं उनके घर परिवार के, ये भी कैसे बचाए जाएं। वो तो चाहते हैं कि कोई आ जाए हमारे साथ।
इस बार तो वैसे भी BJP और योगी जी का प्लान यह है कि पिछली बार तो चलो लालू मुलायम जी का देहांत हुआ था तो छोड़ दिया, उतने अच्छे से एग्रेसिव कैंपेन करके मणि मैनपुरी नहीं लड़े हैं, लेकिन इस बार मैनपुरी हार जाएगी BJP, बात अलग है, लेकिन घेरेगी इस बार मैनपुरी में। पिछली बार जो है घेर लिया था आजमगढ़ में और अब जो घेरेंगे मैनपुरी में। हार जाए बात अलग है, हारने को तो वो भी हार गए, निरहुआ बाद में जीते, लेकिन
हम्म। नहीं, वो योगी जी योगी जी तो इस बारे में इसमें कोई कमी रखते नहीं है, उनकी तो प्लानिंग चलती रहती है। वहां पे नेता को तोड़ना, विधायकों को अपनी तरफ मिलाना, जिला पंचायत में इवन छोटे छोटे मेंबर्स को भी तोड़ने की कोशिश, भले ही वो 500 वोट लेके आए अपने साथ, तो कोशिश उनकी चलती।
हाँ। हाँ तो मैं वही कह रहा हूं।
हम्म। तो तो नीतीश जी, जो नीतीश जी पे चर्चा थी हमारी जी।
तो अब जी नीतीश में ही चर्चा कर रहा हूं कि मुझे अभी भी विश्वास नहीं है कि phulpur वाली सीट वो दे देगा, उनको कोई और सीट ऑफर किया जा सकता है अगर इतना ही अलायंस।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात सर, ये अलायंस को लेकर के जिस भरोसे पे चल रहे हैं नीतीश कुमार, लोकसभा में कल जब ऑर्डिनेंस में बीजेडी ने साथ दे दिया है तो कितनी देर तक ये इंडिया में रहेंगे, पहले ये तो हम और आप और ये नीतीश कुमार जो है ये निर्णय लेने, ये इंडिया में कितने देर तक अलायंस में रहेंगे या इनको रखा जाएगा। मेरा मेरे मेरे शब्द का मतलब
वैसे इंडिया इंडिया को चला इंडिया को चलाने में तीन ही लोग इंटरेस्टेड हैं, राहुल गांधी, ममता बनर्जी और नीतीश कुमार।
हाँ
शरद पवार की तो कहानी खत्म, अरविंद केजरीवाल की कहानी खत्म, उनका तो जो होना था हो लिया, उनका तो ऑर्डिनेंस रुकने का कोई मतलब ही नहीं है।
जी
तो यही तीन लोग इंटरेस्टेड हैं और इनमें से एक भी अगर कोई धुरी कमजोर होगी तो ये इंडिया गिर जाएगा।
नहीं, मुझे तो लग रहा है कि तीन लोग इंटरेस्टेड हैं, लेकिन उसमें तीसरा नाम नीतीश नहीं है, तीसरा नाम आरजेडी के लालू प्रसाद यादव है। और वो इसलिए है कि जब तक ये कुर्सी पे कुंडली मारे बैठेंगे तब तक चाहे लालू प्रसाद यादव राबड़ी देवी से तजिया निकलवा दें, कुर्सी पे तो उनका लाल नहीं बैठ रहा। तो अपने लाल टेन में से
लालू प्रसाद यादव का लालू प्रसाद यादव की तो मजबूरी है, अभी परसों भी उनकी छह सात करोड़ की संपत्ति जो है अटैच की है ईडी ने, तो उन्हें तो, उन्हें तो सबसे मुश्किल, उनके सामने तो मुश्किल यही है कि नीति तेजस्वी को अंदर जाने से कैसे बचाया जाए।
हाँ।
उनका तो सबसे बड़ा चैलेंज यही है। वो किसी को भी सपोर्ट कर देंगे। राहुल गांधी, केजरीवाल पे अगर NDA में सहमत, इसमें इंडिया में सहमति हो जाएगी, हम केजरीवाल को प्राइम मिनिस्टर फेस अपना बनाएंगे, वो उस पर भी सहमत हो जाएंगे लालू जी। तो उनकी तो स्थिति इस समय इतनी खराब है।
मैं वही कह रहा हूं, मैं मैं वही कह रहा हूं कि देखिए राजनीति में हम संदर्भों को अलग अलग आयामों में देखते हैं। अब तजिया निकालनी, मेरा मानना है कि सेकुलरिज्म ये होता है कि आप तजिया निकले बिहार में तब भी देश में कोई या बिहार में कोई हंगामा ना हो, और जब जुलूस निकले, शोभा यात्रा निकले, शोभा यात्रा, जुलूस कहना तो अनुचित होगा, शोभा यात्रा निकले प्रभु श्री राम जी की, तब भी कुछ ना हो। तो तजिया मुहर्रम में तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन जैसे ही शोभा यात्रा निकलती है बिहार में, संवेदनशील एरिया के नाम पे कह दिया जाता है वो मुस्लिम एरिया से नहीं निकलेगी। अब आप कल्पना कीजिए सर, मुझ जैसा बिहारी प्रश्न पूछता है, ठीक है मेरे पूर्वजों से तो आपने वोटिंग नहीं करवाया था, नहीं पूछा था, लेकिन मैं आज पूछता हूं सर, और गंभीर प्रश्न, कि अगर पूर्वी पाकिस्तान पश्चिमी पाकिस्तान देने के बावजूद इस देश में इतने पाकिस्तान है कि हम उस इलाके से, उस एरिया से नहीं गुजर सकते हैं, तो क्या इस देश का सेकुलरिज्म समाप्त नहीं हो गया? मेरे इस प्रश्न का उत्तर मैं चाहूंगा कमेंट बॉक्स में आपके दर्शक अवश्य दें।
हाँ, तो एक मिनी पाकिस्तान बना तो हुआ है मेवात पूरा, जो देख तो रहे हरियाणा में क्या हो रहा है, है तो
बहुत गंभीर प्रश्न पूछ रहा हूं सर, एक क्यों, एक क्यों? आप बिहार में ही नहीं पूरे देश में किसी भी हिंदू से पूछ लीजिए कि पुलिस किस संवेदनशील एरिया में जाने से भय खाती है,
हम्म, हिम्मत नहीं है, सही बात है।
उसका उत्तर
अब मैंने यूपी में बहुत दंगे कवर किए हैं, मैंने रिपोर्टिंग की है, वो हिम्मत नहीं होती पुलिस की घुसने की।
जी,
आप वहां पे किसी को उठा नहीं सकते, मुखबिर तक नहीं पहुंच सकते, रेड नहीं कर सकते, बहुत बुरी स्थिति है। रास्ते बंद कर देते हैं, गलियां अंदर घुसने की हिम्मत नहीं, गाड़ी नहीं जा सकती। ये तो बात हकीकत है। खैर चलिए इस आगे थोड़ा चर्चा इस आगे बढ़ाते हैं।
इसीलिए मैंने कहा
जातीय जनगणना वाले पे मामले में थोड़ा सा बताइए। तेजस्वी यादव बड़े खुश हैं जब से कोर्ट का फैसला आया।
आ, मेरे ख्याल से मामला अब सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गया है, लेकिन स्थितियां जो बन रही है, मुझे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट शायद पटना हाई कोर्ट के फैसले पे सहमति जता दे, लेकिन ये अब फिर एक प्रॉब्लमेटिक चीज हो जाएगी।
हाँ, सहमत ही जताई।
अगर राज्य भी जातीय जनगणना कराने लगे तो फिर ये
ये गलत उदाहरण एक होगा। हम्म,
ये सीधे सीधे केंद्र के शक्तियों में हस्तक्षेप है। फिर उसके बाद Amit Shah,
सारे, फिर तो सारे राज्य, सारे राज्य कराएंगे फिर तो, ये जितने भी मान लो आप, मान लो।
हाँ और देखिए ये विपक्ष को समझ में आ गया कि अगर हिंदुओं को बांटना है तो ये एक तरीका हो सकता है।
हम्म,
फिर uttar pradesh में जातीय जनगणना होने के नाम पे प्रदर्शन करवाएगी अखिलेश यादव कि आप यहां भी करो,
अखिलेश यादव तो अखिलेश यादव तो कह ही चुके हैं कि अगर हमारी सरकार बनेगी कभी तो हम तो जरूर कराएंगे। उन्होंने तो पहले से ही शुरू किया।
हाँ करा लेना, ठीक नहीं नहीं करा लेना।
हम्म।
देखिए अखिलेश यादव की राजनीतिक समझ जो है वो बहुत कच्ची है। बिहार और uttar pradesh में जातीय जनगणना तो आप करा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, पर डेमोग्राफी में अंतर है। बिहार में यादव लगभग साढ़े चौदह परसेंट है और नौ प्रतिशत के आसपास uttar pradesh में। बिहार में ब्राह्मण छह परसेंट और uttar pradesh में सिर्फ ब्राह्मण, भूमिहार की बात नहीं कर रहा हूं, सिर्फ ब्राह्मण अकेले साढ़े बारह प्रतिशत है।
हाँ।
तो ये जो डायनेमिक्स है ना वो उल्टा है। और इसीलिए मैं कहता हूं कि शायद वो ऑस्ट्रेलिया में पढ़ने नहीं जाते और बिहार के ही किसी चरवाहा विद्यालय, सॉरी गलती से मुंह से निकल गया चरवाहा विद्यालय, बिहार से होना सर, तो uttar pradesh में मुलायम सिंह जी के द्वारा जो कोई कॉलेज स्कूल था उसमें अध्ययन करते तो शायद ज्यादा उनकी राजनीतिक जो है समझ बढ़ती।
अच्छा, ये जो शिक-, इसका शिक्षकों वाला जो प्रोटेस्ट चल रहा था, इसमें क्या चल रहा है? सुनने में आ रहा है नीतीश कुमार अब बातचीत के लिए तैयार हो गए हैं टी, इन टी, टी, शिक्षक संघ वगैरह से कुछ, इसमें क्या डेवलपमेंट है?
हाँ देखिए, मैंने आपके साथ जब शो किया था तब भी यह कहा था कि अंततोगत्वा सरकार को ही झुकना पड़ेगा, क्योंकि बिहार में सर शिक्षक बहुत ज्यादा हैं, क्योंकि यही एक सरकारी नौकरी का उपाय था और नीतीश कुमार ने धड़ल्ले से नियोजन पे शिक्षकों को भरा था। अब के के पाठक जो सचिव हैं शिक्षा विभाग के, मैं इंटरेस्टिंग बात बता रहा हूं, बिहार के शिक्षा मंत्री आजकल मंत्रालय में नहीं आ रहे, जो आरजेडी से हैं, वो मंत्रालय में आ ही नहीं रहे हैं, सारा काम के के पाठक कर रहे हैं, सारी फाइलों पे सिग्नेचर।
हम्म। वो तो, वो तो रामायण, रामायण वगैरह की चौपाइयां, वो तो वो सब उस करेक्शन में लग गए थे, वो क्या कर रहे हैं काम?
हाँ तो इस इसी वजह से के के पाठक ने उनको भेज दिया है, बोला आप मंत्री हैं लेकिन मैं आपकी सुनूंगा नहीं, करूंगा वही।
हम्म। हम्म।
और इस वक्त स्थिति यह है कि बिहार के सभी शिक्षकों को शार्प नाइन एम स्कूल में होना है, उसके बाद फोटो सेंड करनी है कि हम पहुंच गए हैं अटेंडेंस की, और शाम को जब स्कूल क्लोज होता है उस वक्त आपको फोटो सेंड करना है कि अब हम जा रहे हैं।
व्हाट्सएप पे
बीच में एक मध्यांतर के समय भी आपको फोटो सेंड करना है, तो आपको स्कूल जाना है।
ये, ये यूपी वाला फार्मूला है, बताऊं आपको, ये योगी जी ने चलाया था ये पांच साल पहले, क्योंकि यहाँ पे बड़ी खराब स्थिति थी, टीचर जाते नहीं थे, अटेंडेंस लगा के भाग जाते थे।
आप हाँ।
जो गेस्ट टीचर फैकल्टी होता था, शिक्षा मित्र जिसको कहते हैं, वो पढ़ाता रहता था बेचारा सारा दिन।
हाँ हाँ।
बाकी जो मेन टीचर थे, जो पचास पचास अस्सी अस्सी हजार तनख्वाह ले रहे हैं, वो सब भाग जाते थे।
तो यहाँ पे भी ये होता कि आप व्हाट्सएप का ग्रुप बनेगा जिसे जो डीआईओएस जिला विद्यालय निरीक्षक होते थे वो उसको चेक किया करेंगे, ये वो परंपरा है।
बस वही। जी।
मुझे लगता है कि शायद नीतीश कुमार ने ये चंद्रशेखर के जो पर कतरने के लिए ही पाठक को आगे बढ़ाया है कि भाई इसके कुछ बस की बस की नहीं है, आप खुद देखो इन चीजों को।
नहीं राजनीति
ये आरजेडी और जेडीयू का जो कॉन्फ्लिक्ट है वो भी शो करता है।
नहीं नहीं लेकिन ये ठीक है सर, लेकिन राजनीति तो इस पे हो ही रही है। अब हिना साहब का बयान कितना महत्वपूर्ण है कि अगर सिवान से मुझे टिकट नहीं मिलता तो मैं निर्दलीय किसी मुस्लिम पार्टी से खड़ी हो जाऊंगी।
हाँ। हम्म।
अब इशारा समझ लीजिए, हिना साहब निर्दलीय किसी मुस्लिम, वहां पे दो लोकल मुस्लिम पार्टी भी है या संस्थान कह लीजिए, वहां से खड़ी हो जाओ।
हम्म।
और सिवान किसी भी तरह BJP जदयू छोड़ने को तैयार नहीं है, वहां पे सिटिंग उनका और, और लॉयल एमपी है, तो कैसे छोड़ दे।
तो सी- हाँ, हाँ।
तो ये जो कॉन्फ्लिक्ट बढ़ रहा है ये,
सिवान का तो यार मैं देख रहा हूँ, सिवान का तो एक वीडियो वायरल हो रहा है, कोई मौलवी है एक लड़की को जबरदस्ती खींच रहा है, इसमें बड़ा वीडियो वायरल हो रहा है, क्या किस्सा चल रहा है?
हाँ उस उस पे हालांकि बिहार पुलिस ने कह दिया कि भाई हमने संविधान सम्मत कार्रवाई की है और मौलवी को अरेस्ट कर लिया है, कृपया अफवाह ना फैलाएं, अफवाह फैलने फैलाने वालों पे हम जबरदस्त कार्रवाई करते हैं, आपको पता।
तो वीडियो चल रहा है, मैंने तो वीडियो, मुझे तो वीडियो देखने पर सीवान का ध्यान आया। मैं बिहार सर्च कर रहा था तो उसमें सीवान का वीडियो चल रहा था, वो किसी ने बनाया हुआ है कि पीछे छिपके ऐसे।
हाँ नहीं उस हम्म हम्म कि मौलवी ये कर रहा है, मैं वही कह रहा हूँ कि बिहार में तो खैर लॉ एंड ऑर्डर कितनी अच्छी है, इसको लेकर के एक मैंने आज सुबह में भी आर्टिकल भेजा है कि बिहार पुलिस को यही पता नहीं चल रहा है।
आपने मुझे जो कटिंग्स भेजी उनमें तो सारों में मारकाट मची हुई है, ऊपर से नीचे, कहीं समस्तीपुर में, कहीं कुछ, बुरा हाल है।
हाँ
हम्म।
सर, हमने महत्वपूर्ण मुद्दे पे बात नहीं की है एक और, गोपालगंज सॉरी जो है दरभंगा, सॉरी
हाँ।
दरभंगा में अभी भी इंटरनेट बंद है, कहा गया था खोल देंगे। दरभंगा का समस्या जो है वो बड़ा गंभीर है, और दरभंगा को जिस प्रकार से बिहार सरकार और बिहार पुलिस ने हैंडल किया, वो प्रश्न उठाता है कि क्या बिहार के मुख्य सचिव के आने की वजह से, मुख्य सचिव आपको पता ही है कि मुस्लिम है, तो क्या बिहार के मुख्य सचिव के बाद, मतलब दरभंगा में जिस प्रकार से या पूरा मिथिलांचल में एक शो किया था मैंने, मिथिलांचल के ही अजीत झा को बुला करके, और उन्होंने एक्सप्लेन किया था कि कैसे मिथिला जो है देखते देखते उसका कल्चर समाप्त हो गया। देखिए मिथिला मतलब ये था कि आ, मुस्लिम भी मैथिली में बात कर रहा है, वहां का ब्राह्मण भी, पासवान भी, सब मैथिली में।
हम्म।
अब मिथिला में पिछले 20 सालों से एक बदलाव हुआ, वो शिफ्ट क्या हुआ कि जो मुसलमान है वो दाढ़ी रखने लगे, मैथिली की जगह उर्दू बोलने लगे, और खुद को मुस्लिम दिखाने लगे, यानी मिथिला के अंदर इस्लामिक चीजों का बढ़ावा जो है वो बहुत तेजी से हुआ, बहुत तेजी से। उन्होंने बताया कि नंबर ऑफ मस्जिद एंड मजार पिछले 10-15 साल में बढ़े हैं और इमेंस रूप से बढ़े हैं। तो उन्होंने ये सवाल किया कि ये जो हो रहा है ये किसके राजनीतिक इशारों पे हो रहा है, क्योंकि बिना इसके पीछे, इस डेमोग्राफी को बदलने के पीछे किसी का माइंडसेट। अब हम सोचिए कहां बात कर रहे हैं, पहले हमने बंगाल की बात।
देखिए, इस पे, इस पे हम फिर किसी दिन भी डिबेट करेंगे इसके बारे में। मैं आपको बताऊं कि सेम यही घटना जो है उत्तराखंड में चल रही है। ये जो आप मजारों वाली बात कह रहे हो, सेम डेमोग्राफी चेंज करने की वहां पे ये प्लानिंग चल रही है कि देवभूमि है, हिंदू बाहुल इलाका है वहां पे, और चूंकि जब से वो यूपी से अलग हुआ है तो उधर हरिद्वार को अगर छोड़ दें बाकी कहीं भी ज्यादा इतने मुस्लिम्स नहीं है, तो वहां पे तो ये कोशिश कर रही है, करी जा रही है।
जी हम्म
ये जो विदेशी ताकतें हैं इसके पीछे, तो सब कुछ जो बाहर से फंडिंग, उन सब लोगों का प्लान ये है कि हर विधानसभा सीट पे पंद्रह बीस हजार मुस्लिम आबादी हो।
हाँ, मैं वही कह रहा हूं।
अभी जैसे पुरोधा में हुआ था, वहां से वहां के लोगों ने कहा कि जब इस तरह का चेंज हुआ, उनके लोगों ने कहा कि भगा देंगे हम सबको, और जो भी दस साल से पुराना यहाँ पे बिजनेस करने के आया है वो भगा देंगे।
हाँ,
देखिए लोगों में अवेयरनेस आई, भगा दिया, सारा मामला रोक दिया बीचों बीच, किसी को भी नहीं करने दिया।
वही वही मैं कह रहा हूं।
उन्होंने कहा कि दस साल से बाद का जो मुस्लिम बाहर से आया है उसे हम बिजनेस नहीं करने देंगे, ना उसकी हम दुकान से सामान खरीदेंगे। पोस्टर चिपकवा दिया, वहां से भागना पड़ा लोगों को।
हम्म बस वही वही सारी चीजें।
ये तो बहुत बड़ी साजिश है। ये इन उन ये उन इलाकों को टारगेट किया जा रहा है जहां पे एक तरफा हिंदुओं की बहुलता है, और मिथिलांचल भी ऐसा ही इलाका है, ब्राह्मण काफी संख्या में है वहां पे, जहां तक मैं जानता हूँ।
जी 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 जी
मेरे मित्र हैं मिथिलांचल पे, तो मैं जानता हूँ ये काफी चीज। इस पे किसी दिन विस्तार से चर्चा करेंगे। अभी फिलहाल अगले एक सप्ताह की जो गतिविधियां होंगी, मैं फिर वही परंपरागत सवाल पूछूंगा आपसे, क्या होने जा रहा है बिहार में, जो अगले सप्ताह के शो में हम डिस्कस करेंगे, किन चीजों पे नजर रहेगी।
जी। अब अब देखिए मोदी जी की मीटिंग हो गई है सांसदों से, उसके बाद ये लोग आते हैं तो क्या पहले बिहार BJP क्या कार्यक्रम करती है, बिहार के सांसद किस प्रकार के स्टेटमेंट देते हैं, और एक बार अपने इलाकों में अपने एरिया लोकसभा में पहुंच जाते हैं, उसके बाद ये किस प्रकार से जो कार्य करते हैं उस पर निर्भर करेगा अगला जो हम सेशन करेंगे बिहार को लेकर के, क्योंकि अभी तो जो है कुछ खास मुझे आने वाले एक हफ्ते में बिहार में नहीं दिख रहा है, क्योंकि बिहार बहुत कुछ हो गया। हाँ, सुप्रीम कोर्ट में जो
एक तो जो आपने एक बार लिस्ट बताई थी BJP के दस सांसदों के टिकट कटने वाली, रविशंकर प्रसाद इंक्लूड थे उसमें, वो अभी वो अभी ताजा है या वो बैकलॉग में?
जी हाँ नहीं नहीं बिल्कुल था, अब तो अब तो स्पष्ट हो गया, नड्डा की लिस्ट में ऋतुराज सिंह जी की एंट्री हो गई सर। बिहार से एकमात्र नेता जो है, जो टॉप फोर्टी नेताओं को अलग अलग अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सेक्रेटरी वगैरह बताया बनाया गया, उनमें से बिहार का एकमात्र नेता है जो हमने आप इस शो में डिस्कस किया था ऋतुराज सिन्हा के बारे में, और ऋतुराज सिन्हा को जगह मिली है। तो ये आप समझ सकते हैं कि मामला कहाँ जा रहा है, कैसे जा रहा है, और ये इसलिए।
तो चलिए अगले सप्ताह के लिए रखते हैं बाकी सब चीजें, और चर्चा होती रहेगी, बात होती रहेगी आपसे।
जी।
हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।